हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है फास्ट information में। इस वीडियो के माध्यम से हम आज बात करेंगे PM Care fund के बारे में, यानी कि प्रधानमंत्री केयर फंड क्या है, इसके फ़ायदा क्या है। साथ ही PM Care fund के माध्यम से इस बार कोरोना से प्रभावित व्यक्तियों को 10 लाख रुपया देने तक की बात किया जा रहा है। तो चलिए डिटेल्स में जानते हैं और इसके लिए आवेदन कैसे करना है, सारी बातें हम इस वीडियो के माध्यम से करेंगे। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जैसे कि दोस्तों बता दूं, अभी कोरोना के कारण बहुत सारे व्यक्ति प्रभावित हो गए हैं। इसी को लेकर के PM Care fund की बात किया जा रहा है, यानी कि PM Care fund है क्या। जैसे कि आप लोग नाम ही देख रहे हैं, PM Care fund यानी कि प्रधानमंत्री केयर फंड के माध्यम से प्रधानमंत्री के द्वारा केयर करने के लिए, बच्चों को केयर करने के लिए, अनाथ बच्चों को केयर करने के लिए इसके माध्यम से उनकी सहायता राशि दिया जाता है और उसको मदद किए जाते हैं। तो कोरोना से प्रभावित व्यक्तियों को इस बार PM Care fund के माध्यम से क्या-क्या फ़ायदा दिए जाएंगे, चलिए डिटेल्स में जानते हैं। जैसे कि हम आपको बता दूं, जान गंवाने वालों के आश्रितों के लिए पेंशन, यानी कि जो बच्चे जान गंवा दिए हैं उनके बच्चे जिस पर आश्रित हैं उनको पेंशन दिए जाएंगे। और ये पेंशन कैसे कैसे मिलेगा, कौन दे रहा है, ये केंद्र सरकार कोरोना से जान गंवाने वाले आश्रितों को पेंशन दिए जाने सहित कई अन्य सुविधाएं प्रदान करने की घोषणा की है। केंद्र सरकार के द्वारा जो बच्चे जान गंवाए हैं और उस जिस पर आश्रित हैं उनको पेंशन दिए जाने की बात किया जा रहा है। ये पेंशन जो दिए जाएंगे वो आपको उसके दैनिक वेतन के, यानी कि जो भी दैनिक वेतन प्रतिदिन का जो भी वेतन होगा, उसका जो भी इनकम है, वेतन है, उसके 90% के बराबर दिए जाएंगे उनको सहायता राशि के रूप में पेंशन राशि। और यह राशि आप लोग को लगभग यह लाभ पिछले साल 24 मार्च से प्रभावित होगा और इसमें 24 मार्च 2022 तक के मामले शामिल होंगे। यानी कि 24 मार्च पिछले साल, यानी कि 24 मार्च 2020 से लेकर के 24 मार्च 2022 तक के जो भी इसमें आएंगे, जो भी कोरोना से प्रभावित होंगे, जो आश्रित होंगे, उनको उनके वेतन के 90% लाभ दिए जाएंगे, पेंशन दिए जाएंगे। ये चीज़ हो गया। दूसरी बात करें तो इस बार पढ़ाई का भी खर्च उठा रही है सरकार, यानी कि बच्चे की पढ़ाई का खर्च उठाएगा केंद्र सरकार। इस फंड के माध्यम से केंद्र सरकार के द्वारा बच्चे का टोटल फी, एग्जामिनेशन फी लेकर के, पढ़ाई फी लेकर के दिया जा रहा है। डिटेल्स में देख लीजिए, 10 वर्ष से कम आयु के बच्चों का नज़दीक के केंद्रीय विद्यालय या निजी स्कूल में प्रवेश कराया जाएगा। यहाँ पर डायरेक्ट केंद्रीय विद्यालय में उसको एडमिशन कराया जाएगा या प्राइवेट स्कूल में पढ़ना चाहते हैं तो उसमें भी एडमिशन कराए जाएंगे। अगर बच्चों का दाखिला प्राइवेट स्कूल में होता है तो उसकी फीस आरटीआई नियम के मुताबिक पीएम केयर से दिए जाएंगे। यहाँ पर देखिए स्पष्ट बता दिया। साथ ही उनके कॉपी, यूनिफॉर्म, किताब का जो भी खर्च आएगा वो भी सरकार ही उठा रही है। उसके बाद अगर 11 वर्ष के बाद बात करें तो 11 से 18 वर्ष तक के बच्चों का एडमिशन केंद्र सरकार के आवासीय स्कूल जैसे कि सैनिक स्कूल, नवोदय स्कूल और जो भी स्कूल केंद्र सरकार के अंतर्गत आते हैं उसमें दिए जाएंगे। यानी कि अभी तक 18 वर्ष तक पूरे खर्च सरकार दे रही है और वो भी केंद्रीय विद्यालय के माध्यम से। इसके अलावा और भी फंड दिए हैं, जैसे कि आपको हम दिखा दूँ, बच्चों का नाम पर किया जाएगा फिक्स डिपॉजिट। ये देखिए यहाँ पर फिक्स डिपॉजिट की भी बात किया जा रहा है, जमा करने की भी बात किए जा रहे हैं। इसकी क्या डिटेल्स हैं, जैसे कि बता दूं, घोषणा के मुताबिक पीएम केयर्स के योगदान से एक विशेष योजना के तहत प्रत्येक बच्चों के लिए 10 लाख कोष सृजित किए जाएंगे, यानी कि 10 लाख रुपया कोष में सृजित किए जाएंगे, 10 लाख रुपये जमा किए जाएंगे। जब बच्चा 18 वर्ष का होगा उसे इस कोष से 5 साल तक मासिक आर्थिक मदद किए जाएंगे। 5 साल के बाद जो भी उसको पढ़ाई में या आर्थिक मदद हो जाएगा वो उन 10 लाख रुपए की जो कोष जमा रहेंगे उसमें से आप निकाल करके उसका आर्थिक मदद दिया जाएगा। उसके बाद और भी बात कही है, 23 वर्ष की उम्र पूरा हो जाने पर इस कोष के 10 लाख रुपए की रकम का एक मुश्त राशि उसे दे दिया जाएगा ताकि वह अपनी निजी और व्यावसायिक ज़रूरतों को पूरा कर सके। यानी कि इस बार कोरोना से, कोविड से प्रभावित जो भी अनाथ बच्चे हैं उनको PM Care fund से 10 लाख रुपए तक की मुआवजा राशि, एक मुश्त राशि देने की सरकार बात कर रही है, जो कि बहुत ही बड़ी अच्छी खबर है। तो इसका ऑनलाइन आवेदन करने के लिए आप लोग PM Care fund के वेबसाइट पर जाइए, सारा डिटेल्स अच्छा से पढ़िए, जानकारी लीजिए और आप वहाँ से अपना फॉर्म अप्लाई करके सारा वहाँ से लाभ ले सकते हैं। साथ ही दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। इसी तरह के सारे नए नए वीडियो के लिए सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा लीजिएगा। साथ ही अपने दोस्तों को ग्रुपों में भी शेयर करके बता दीजिए कि PM Care fund के माध्यम से कोविड नाइन्टीन प्रभावित व्यक्तियों को मिल रहा है लाभ और इनका फायदा ज़्यादा से ज़्यादा उठाएं। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ नई चीज़ों को लेकर के, तब तक देखते रहिए फास्ट information. Thank you.